किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल D farming में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हमें हमारी मटर की फसल में कुल कितनी सिंचाई और कब सिंचाई करना चाहिए और सिंचाई के समय हमें हमारी मटर की फसल में कौन सा खाद देना चाहिए जिससे फसल अच्छी तरह से ग्रोथ करे, फसल की बढ़वार अच्छी तरह से हो और अंत में हमें ज़्यादा उत्पादन मटर की फसल से मिले। तो इन सभी बातों पर पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी, तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखें। जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए, नीचे लाल अक्षरों में सब्सक्राइब का बटन है उसे दबाएं, पास में जो घंटी आती है उसे जरूर दबा लें ताकि आपको इसी प्रकार की खेती संबंधित वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहे। किसान भाइयों, बात करें मटर में सिंचाई की, तो मुख्य रूप से मटर की फसल में तीन सिंचाई की आवश्यकता होती है। आप अपने खेत की मिट्टी के हिसाब से सिंचाई की संख्या को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। बात करते हैं सिंचाई की यानी कि मटर की फसल में पहली सिंचाई की, तो आपको अपनी फसल में बुआई के लगभग 35 से 40 दिन बाद पहली सिंचाई कर देना चाहिए। इस दौरान आपको खेत की अच्छी तरह से निदाई गुड़ाई भी करना फायदेमंद माना जाता है। ये तो हुई सिंचाई की बात। अब बात करते हैं सिंचाई के समय हमें कौन सा खाद देना चाहिए। तो इस समय आपको 40 किलोग्राम यूरिया प्लस उसके साथ 5 किलोग्राम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स फर्टिलाइज़र लेना है। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर अपनी फसल में सिंचाई से पहले डाल देना है, जिससे शुरुआती अवस्था में फसल की बढ़वार के साथ अच्छी तरह से ग्रोथ भी हो। उसके बाद बात करते हैं सिंचाई के दूसरे समय की, तो फूल से बल फूल से फलियां बनते समय आपको अपनी फसल में दूसरी सिंचाई करना है। फूल आते समय भी आप अपनी फसल में हल्की सिंचाई कर सकते हैं। इसके बाद अपनी मिट्टी के हिसाब से आप आवश्यकता अनुसार अपनी फसल में सिंचाई कर सकते हैं। सिंचाई की संख्या आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो आपकी मिट्टी पर डिपेंड करता है। ये तो हुई सिंचाई की बात। अब बात करते हैं जब आप दूसरी सिंचाई करते हैं तो आपको कौन कौन से खाद डालना चाहिए। तो दूसरी सिंचाई से पहले आपको 45 किलोग्राम यूरिया लेना है, प्लस उसके उसके साथ आपको 25 किलोग्राम पोटास एमओपी पोटास लेना है। उसके साथ आपको 3 किलोग्राम सल्फर 90% वाला डब्ल्यू डी जी फोम वाला सल्फर आपको लेना है। इन तीनों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। उसके बाद आपको सिंचाई से पहले अपनी फसल में डाल देना है, जिससे फलों का विकास अच्छी तरह से हो, फलियां आए, फलियों में दाना भराव अच्छी तरह से हो और फलियों की संख्या ज़्यादा हो, जिससे अधिक उत्पादन मिल सके। किसान भाइयों, मैं जो आपको एक खाद बता रहा हूँ, इनको आपको एक एकड़ की मात्रा रखनी है और मैं आपको एक एकड़ की मात्रा बता रहा हूँ, तो आपको एक एकड़ में इनका प्रयोग करना है। किसान भाइयों, इसके बाद आपकी फसल को कोई भी खाद या टॉनिक की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि जो भी खाद मैंने आपको बताया है ये फसल की जड़ों में जाकर अच्छी तरह से फसल को पोषक तत्व पहुंचाते हैं, जिससे फसल में सिंचाई से पहले डालने से फल फूलों का विकास, ग्रोथ बढ़ती है, बढ़वार अधिक होती है, फलियाँ अधिक आती हैं और कम से कम खर्चे में आप अपनी फसल से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, आप अपनी फसल में किस इस तरह सिंचाई करते हैं और सिंचाई से पहले आप कौन-कौन से खाद का प्रयोग लाते हैं, तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। इस वीडियो में बताई हुई जानकारी आपको कैसी लगी, आप कमेंट के द्वारा हमें हमसे जुड़ सकते हैं। इस वीडियो को अधिक से अधिक किसानों के पास शेयर करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आएगा। तो चले मिलता हूँ ऐसी नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। जय किसान।